The, the thing is,
बात यह है कि आपको इस संस्कृति को समझने की ज़रूरत है। बदकिस्मती से यह बुरी तरह से उलझ गई है। हम एक बिना भगवान का देश हैं। हमारे देश में नैतिक मूल्य भी नहीं है। इस देश में कोई नैतिकता नहीं है। हम इस तरह से जी सके और वाकई अच्छे से जी सके, क्योंकि चेतना बहुत ऊँचे स्तर पर उठी हुई थी। हर चीज़ को वैसे ही देखा गया जैसी वो है। लोग अपनी चेतना से काम करते थे, नैतिकता से नहीं, सजा मिलने के डर से नहीं, बस जीवन जीने की समझ से। क्योंकि समाज ऐसा था तो कोई भी बात कहीं भी कही जा सकती थी और वो कोई मुद्दा नहीं था। खैर, अभी हालात वैसे नहीं हैं, वो अलग बात है। लेकिन इस तरह से इस संस्कृति और देश का विकास हुआ। हज़ारों साल का समय लगा इतने सारे लोगों को उस अवस्था तक लाने में।
but slowly that is changing because now,
क्योंकि अब हमने पश्चिमी नैतिकता अपना ली है, जहाँ कोई चीज़ अच्छी होती है, कोई चीज़ बुरी, कोई चीज़ भगवान होती है, कोई चीज़ शैतान, कोई चीज़ ऊँची होती है, कोई चीज़ नीची, कोई चीज़ पवित्र होती है, कोई चीज़ अपवित्र। इस संस्कृति में ऐसा कुछ नहीं था। हमने जीवन को बस वैसा ही देखा जैसा वो है। अपने जीवन में क्या और कितना करना है, ये एक व्यक्तिगत चुनाव है। क्योंकि हमने इंसान के मन की प्रकृति को अच्छी तरह समझ लिया था। इस मन से अगर आप कहते हैं कि कोई चीज़ बुरी है, उसके बारे में मत सोचो, तो वो फुल टाइम जॉब बन जाएगा। आपके दोस्तों के मन में, किसी भी मन के लिए अगर आप कहते हैं कि इसके बारे में मत सोचो, तो वो केवल वही चीज़ सोचेंगे। जिन लोगों ने इंसान के मन की प्रकृति को नहीं समझा, वो जीवन में नैतिकता को ले आए। जिन लोगों ने मन को समझ लिया जैसा वो है, इस संस्कृति में हमने ये कभी नहीं कहा कि कोई चीज़ बुरी या अच्छी है, हमने बस कहा कि ये ऐसी है। आप अपने जीवन में क्या कितना करते हैं, वो एक व्यक्तिगत चुनाव है। ये आदमी कितना खाता है और वो आदमी कितना खाता है, ये एक व्यक्तिगत चुनाव है। लेकिन अब पश्चिमी डॉक्टर हमें बता रहे हैं कि हम सभी को इतनी कैलोरी खानी चाहिए, जो कि बकवास है। शरीर ऐसे काम नहीं करता। अगर आप खाते हैं, मान लीजिए, मान लेते हैं कि आप एक किलोग्राम खाना खाते हैं, उसी तरह का खाना एक जैसे पोषण वाला, हो सकता है कि आप दोनों का वज़न बराबर हो। मान लीजिए कि ऐसा है, आप दोनों का वज़न एक सा है, आप दोनों ने एक किलो खाना खाया, लेकिन ये ठीक नहीं होगा। एक आदमी के लिए ये भोजन ठीक हो सकता है, दूसरे आदमी के लिए आधा किलो भोजन ही काफ़ी हो सकता है, और फिर भी उनका वज़न वही रहेगा। ये सच है, आप दस लोगों के साथ आजमा कर देखिए, यही सच है। लेकिन अब वो आपको बता रहे हैं हर चीज़ को थोक में करना है।
you know,
हर किसी को इतनी कैलोरी खानी ज़रूरी है, केवल तभी आपको इतनी ऊर्जा मिलेगी। ये कोरी बकवास है। खास तौर पर जब बात आपके आंतरिक आयामों की आती है। इस नैतिकता ने कि हर किसी को ये करना चाहिए, हर किसी को वो करना चाहिए, कभी काम नहीं किया। अलग अलग लोगों की जरूरतें भी अलग होती हैं। और हमने इस धरती पर इतने सारे विकृत इंसान इसलिए पैदा कर लिए क्योंकि हमने कहा कि कोई चीज़ गलत है और तुमको इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए। अगर आप इसे ऐसा ही रहने दें तो प्रजनन अंग या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आपका बस एक छोटा सा हिस्सा है।
But what should be in the
लेकिन जिसे प्रजनन अंग में होना चाहिए था, उसे बड़ी सफलता से इंसान के दिमाग में घुसा दिया गया है।
now sexual
अब काम वासना उनके शरीर में नहीं हो रही, ये उनके दिमाग में हर समय चल रही है। आपके शरीर में ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, आपके दिमाग में ये एक बीमारी है। हाँ? आपके शरीर में ये बस एक सहज प्रक्रिया है, हम सभी इसी से पैदा हुए हैं। इसमें कुछ भी सही नहीं है, गलत नहीं है। ये हमारे जीवन का बस एक छोटा सा पहलू है। अगर हम इस पर रोक लगाते हैं तो ये हमारे दिमाग में चढ़ जाएगा। और अब ऐसा लगता है कि पूरा जीवन इसी के बारे में है।
Today, I would say,
अगर मैं बड़ा चढ़ाकर कह रहा हूँ तो बताइएगा। मैं कहूँगा कि आज इंसानों की पंचानवे प्रतिशत ऊर्जा खर्च हो रही है या तो सेक्स पर या पैसे पर। है ना? ये आपके जीवन के दो छोटे से पहलू हैं। एक आपके जीवन संरक्षण के बारे में है और दूसरा आपके शरीर का एक पहलू है। यह इतना बड़ा इसीलिए बन गया है क्योंकि किसी ने आपको बताया कि ये दो चीज़ें गलत हैं। हमने इसे कभी उस तरह से नहीं देखा तो किसी ने इस पर एक किताब लिख दी। कितने अलग अलग तरीके से यह हो सकता है, लोगों के कितने अलग अलग तरह के शरीर होते हैं
have and compatible.
और दो अलग लोगों के शरीरों के बीच का तालमेल। किसी ने यह सब बिल्कुल स्पष्ट लिखा, क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा। मेरा मतलब है कि उनका नज़रिया ऐसा नहीं था। उन्होंने नहीं सोचा कि यह पोर्नोग्राफी है, समझे आप? वो जीवन का वर्णन वैसे ही कर रहे हैं जैसा वो है। अब आज के जमाने की आँखें कामसूत्र को पोर्नोग्राफी के प्रमाण के रूप में देखती हैं।
Okay?
नहीं, ये वो नहीं है। वो उसके बारे में वैसे ही बात कर रहे हैं जैसे उन्होंने किसी दूसरी चीज़ के बारे में बात की होती, क्योंकि ये बस एक और चीज़ है। उन्होंने ये नहीं सोचा कि यही सब कुछ है। उन्होंने इसे बस एक और चीज़ की तरह देखा तो उन्होंने उस तरह से लिख दिया। तो ये आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री टेक्स्ट बुक की तरह है। उसी तरह से उन्होंने एक सेक्सुअल टेक्स्ट बुक लिख दी। उन्होंने इसे कोई बड़ी चीज़ नहीं माना। लेकिन अब आज की दुनिया में लोग इसे इस तरह से देख रहे हैं जैसे ये उनकी सारी विकृत कामुकता का एक तरह का समर्थन हो।